Telly top up तीस मिनट का फुल रिचार्ज में आज मिलिए टीवी की फीमेल विलन्स से और जानिए कि रियल लाइफ में अपने ऑन स्क्रीन कैरेक्टर्स से कितनी अलग हैं ये एक्ट्रेसेस। शक्ति में देखिए क्या जसलीन मिलवाएगी हरमन और सौम्या को या खुद ही करने लगेगी हरमन से प्यार। उड़ान में देखिए इमली का बदल गया है अंदाज, क्या ये नई साजिश का है इशारा। पिया अलबेला में देखिए बेला ने अपने इरादों को अंजाम देना कर दिया है शुरू। और दिल से दिल तक में देखिए टैनी पहुंच गई है हॉस्पिटल, जहां उसकी कंडीशन है बहुत ही क्रिटिकल।
तीस मिनट का full recharge, Zoom telly top up.
Serial Shakti में आज हरमन की बचपन की दोस्त को आ रहा है हरमन पर प्यार।
बेसिकली हरमन बहुत अपसेट है, uh, जैसे सब लोग देखते आ रहे हैं, he is been very upset for a long time because उनकी रिलेशनशिप और उनकी मैरिज उस तरह नहीं जा रही है जैसे उन्होंने एक्सपेक्ट किया था। एंड uh, अब जसलीन को ये बात पता चली है, so as a friend she is trying to explain things to him.
जी हाँ, हरमन की बेस्ट फ्रेंड जसलीन का दिखा खास लगाव हरमन के साथ। कभी जसलीन हरमन को समझाती तो कभी हरमन के गले लग जाती।
जैसे दोस्त होते हैं रिलेशनशिप्स में फंस जाते हैं, um, हम सबके साथ हुआ है, you know हमें लगता नहीं है कि हम इस प्रॉब्लम में घुसने वाले हैं। जसलीन भी हॉलीडे पे आई थी, लेकिन अब उसे पता चला है कि इतनी बड़ी सीक्रेट घर में है, तो she is trying to be there, she is trying to be very fair and just, and वो दोनों साइड की स्टोरी सुन के ही अपना डिसीजन uh, लेना चाहती है कि वो किस तरह से आगे बढ़े।
दरअसल हरमन सौम्या के बारे में सोच सोच कर इमोशनल हो रहे हैं और हरमन को कंसोल करने के लिए जसलीन हरमन के कमरे में आ जाती है। वेल, अब देखना दिलचस्प होगा कि हरमन की बेस्ट फ्रेंड जसलीन सौम्या और हरमन को मिलाने के लिए करेगी कोई प्लान या फिर दोनों के बीच बढ़ा देगी दूरियां हरमन के करीब आकर। वीडियो जर्नलिस्ट जबीर अहमद के साथ हरिकृष्ण दुबे, zoom, मुंबई।
तीस मिनट का full recharge, Zoom telly top up.
Serial Piya Albela में बेला ने घर में आते ही चल दी है एक नई चाल और उस चाल में फंस गए हैं नरेन बाबू।
जी हाँ, बेला नरेन को रिझाने की कोशिश कर रही है और उसके लिए बेला ने पहन लिया है बाथरोब, वो भी एकदम अलग स्टाइल का। खैर, बेला का ऐसा अवतार देखकर तो हर कोई उसकी अदाओं का कायल हो जाएगा। बस बेला की अब यही कोशिश है कि नरेन उसके प्यार के जाल में फंस जाए।
मैं बेचारी, मैं कोई डेविल डेविल वाला काम कर ही नहीं सकती। मेरी शक्ल पे दिखता है कि कभी मैं कोई डे, डेविल ओरिएंटेड काम बिल्कुल भी नहीं। मैं आ, जब दुर्गा को आप अगर कभी आपने सुना है तो दुर्गा काली भी है, चंडी भी है, पार्वती भी है, सरस्वती भी है। तो I think Bela is, इसलिए बेला को आप अंत में देखेंगे that she is actually a Devi, because Chandi का रूप धारण करना पड़ता है जब आपको अपने लिए इंसाफ चाहिए। People say, God say, God helps them who helps themselves. तो I think बेला के लिए ये वक्त है जो वो अपने लोगों के लिए और अपने लिए लड़े। तो ये जो भी रिवेंज है that has a back story and she is doing to justify herself.
Well, Bela Naren को कॉल करके कुछ पूछ रही थी, तभी उसने बाथरूम में करंट लगने का नाटक किया और नरेन बाबू ने आकर उन्हें अपने गोद में उठा लिया। बस क्या था, बेला का प्लान सक्सेसफुल हो गया। जिसके अंदर उसके पति का दिल है वो उसको पाने की कोशिश कर रही है।
सिंपल है, हार्ट चाहिए मुझे। मुझे वो हार्ट, वो धड़कन धड़कता हुआ इस दुनिया में नहीं चाहिए। मुझे नरेन से, नरेन का दिल नहीं चुराना है, मुझे दिल निकालना है।
व्यास मैंशन में आज एक बक्सा मिला है जिसमें छुपा है कोई राज, और ये राज जुड़ा है बेला के साथ। बेला के उस बक्से में कील से लेकर अलग-अलग औजार थे। बेला ने अभी तक इस राज से पर्दा नहीं उठाया है, लेकिन जल्द ही इस राज से भी पर्दा हट जाएगा।
बक्से में पूरी कहानी है, यादें हैं, जो गलत हुआ है उसका कुछ हिस्सा है। So I think I won't be able to say कि what the story is, but hints are on with it. And uh, but you should just know that Bela does everything with a conviction and with a reason.
अब सीरियल पिया अलबेला में बेला क्या क्या नए कारनामे करती है, ये देखना होगा वाकई दिलचस्प। कैमरामैन अक्षय के साथ शांतनु भटनागर, zoom, मुंबई।
तीस मिनट का full recharge, Zoom telly top up.
सीरियल दिल से दिल तक में आ गया है शॉकिंग वाला ट्विस्ट, जहां आज यकीनन शर्वरी को हो रहा है बहुत पछतावा। हो भी क्यों ना, आखिर जाने अनजाने में इतना बड़ा हादसा हो गया है। दरअसल कुछ दिन पहले हमने आपको टेनी और शर्वरी के झगड़े के बारे में तो बताया ही था कि किस तरह शर्वरी की बातें सुनकर टेनी को लगा था बड़ा झटका।
पार्थ और शर्वरी की जो कम्युनिकेशन है बहुत आधी अधूरी सुन के और टेनी डिसाइड कर लेती है कि मेरे साथ ये मेरे मेरे अ, लिए ये गलत सोच रहे हैं, अगर मैं इतनी बोझ बन रही हूँ तो मुझे यहाँ रहना ही नहीं चाहिए करके वो घर से निकल रही होती है। और उसके बीच पार्थ और शर्वरी की जो बातें हैं वो पूरी तरह से समझने की कोशिश भी नहीं करना चाहती, बस वो इतनी हर्ट है कि वो उसे जाना है। ये दोनों जाकर फिर कोशिश करते हैं रोकने की, पर तब तक वो गिर जाती है और उसे चोट लग जाती है एंड I C U में एडमिट हो जाती है because चोट is something बहुत बहुत ऊंची सीढ़ियों से वो गिरी है जहाँ से शर्वरी गिरी थी और उसका बच्चा भी गिर गया था बेचारी का।
ठीक उस वक्त टेनी के साथ हो जाता है बड़ा हादसा, जहां टेनी सीढ़ियों से गिर जाती है और उसके सर पर लग जाती है गहरी चोट। और इस हादसे के बाद टेनी को हॉस्पिटल में किया गया है एडमिट, जहां उनकी स्थिति है थोड़ी गंभीर।
तो एक्चुअली टेनी हॉस्पिटल में एडमिट है, जो कुछ गलत फहमी की वजह से उसको लगता है कि हम टेनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी के चक्कर में उसको घर पे रखा हो, जो जो कि गलत है, जो कि ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म
अगेन उसको वो सुन लेती है हमारी बातें और उसको गलत इंटरप्रेट करके जब से घर से जा रही होती है तो सीढ़ियों से गिर जाती है एंड उसके सर पे बहुत गहरी चोट लगती है।
हम्म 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 हम्म
तो उसी चक्कर में हम हॉस्पिटल आए एंड इन सब के पीछे शर्वरी अपने आप को इसका गुनहगार ठहरा रही है, because उसको लगता है कि उसने टेनी के बारे में गलत सोचा, क्योंकि जो कि ऐसा है नहीं।
हम्म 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 हम्म
And I am trying to convince that it's not because of her, it's because of the circumstances.
hmm हम्म
लेकिन टेनी की इस हालत का असर सबसे ज्यादा पार्थ और शर्वरी पर नजर आ रहा है, जहां एक तरफ शर्वरी को लग रहा है कि ये सब उसकी वजह से हो रहा है, तो वहीं दूसरी ओर पार्थ ऐसी स्थिति में जहां एक तरफ वो शर्वरी को समझा रहे हैं और टेनी के लिए भी वो चिंतित हैं।
पार्थ को हमेशा एक का Parth is always a very calm character and a very composed character. वो हमेशा बैलेंस करके चलेगा इस चीज़ को।
हम्म
अगर अगर शर्वरी भी परेशान हो, टेनी भी गंभीर सिचुएशन में, तो अगर पार्थ अपना कूलनेस खोल देगा तो फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है।
हम्म
तो लेकिन हाँ, मुझे दोनों तरफ से मैनेज करके जाना पड़ेगा एंड शर्वरी का जो जो गिल्ट उसको हो रहा है उसको बाहर निकालना पड़ेगा।
हम्म
ऑफ कोर्स मैच्योरली हैंडल करेगी because Teni is not just a friend और सरोगेट। टेनी उसे अपनी टेनी को वो बहन की तरह मानती है। तो शर्वरी इस बार जो भी करेगी तो मेरे ख्याल से बहुत सोच समझ के करेगी कि कहीं ना कहीं वो नहीं चाहती कि उसे कोई भी हर्ट हो या उसे नुकसान हो। तो I don't think so कोई भी चांस लेगी शर्वरी।
वेल, अब टेनी की जिंदगी में आया ये नया मोड़ अब इन्हें कौन से रास्ते पर ला खड़ा करेगा, ये देखना होगा काफी दिलचस्प। वीडियो जर्नलिस्ट जब्बीर अहमद के साथ हरिकृष्ण दुबे, zoom, मुंबई।
तीस मिनट का full recharge, Zoom telly top up.
Imli बन गई है साध्वी, चकोर और सूरज बन गए हैं माता पिता। बदल गया है imli chakor और सूरज का अंदाज।
फाइनली अपने सपनों को मैं जी रही हूँ, क्योंकि अब तो मैं एक मैराथन रनर जो रिटायर्ड हूँ।
जी हाँ, सीरियल उड़ान में आ गया है दो साल का लीप। अब शो की कहानी दो साल आगे बढ़ गई है, जहां इमली एक मंदिर में भजन कीर्तन करती नजर आ रही है। साध्वी के भेष में इमली हाथ में एक तारा लेकर कर रही है डांस और गा रही है भजन। एक तरफ इमली जहां घर बार छोड़कर मंदिर में रह रही है, वहीं दूसरी तरफ चकोर और सूरज बन गए हैं माता पिता और अपनी नन्ही सी बच्ची की आवाज लगाने पर दोनों घर में दौड़े चले आते हैं। वहां देखते हैं तो तेजस्विनी माँ अपनी पोती को बड़े ही प्यार से खिला रही थी।
मेरी सासू माँ मेरे बच्चे का गला घोटने वाली है। नहीं, so we are a happy family. ये I think हमारा फर्स्ट फैमिली सीन है।
हाँ, हम बाहर थे, हम अ, बच्चों के साथ में ये ट्रेन कर रही थी, मैं इसे देख के निहार रहा था, इतने में हमारे बच्चे की रोने की आवाज़ आई और हम भाग के गए, हमारी मम्मी ने उन्हें पकड़ा हुआ है। बस एक ऐसा क्यूट सा सीन है। अ, सानवी का पहला अ, सीन है जिसमें वो रिवील होगी, उसका लुक होगा।
सूरज ये देख खुश होकर अपने रूम में चला जाता है। इमली का लुक बदल गया है तो वहीं सूरज और चकोर का भी अंदाज बदला बदला सा नजर आया। चलिए जानते हैं इनके लीप के बाद वाले लुक के बारे में।
ये नेशन, ये टॉपिक ऑफ the nation हो गया कि ये हाँ, सूरज को कपड़े मिल गए।
Nation wants to know. दो दिन से मैं यही सवालों का जवाब दे रहा हूँ।
हाँ, सूरज को कपड़े मिल गए।
क्या चाहते हैं आप, ये उतार दूं मैं?
मैं ऐसी नहीं रहने वाली। मैं सिर्फ अभी बच्चे को थोड़ा दौड़ना वौड़ना सिखा रही थी, मैंने सोचा थोड़े स्पोर्ट्स वेयर पहन लिया जाए।
वेल, इमली को ऐसे साध्वी के रूप में देखकर लग तो नहीं रहा कि वो इतनी जल्दी सुधर गई है। जरूर इमली कुछ न कुछ प्लानिंग कर रही है। अभी तो सीरियल उड़ान में सब कुछ कुशल मंगल और शांत माहौल है, लेकिन कहीं ये कोई तूफान से पहले की शांति तो नहीं। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। वीडियो जर्नलिस्ट हरेंद्र शर्मा के साथ शांतनु भटनागर, zoom, Mumbai.
तीस मिनट का full recharge, Zoom telly top up.
T V पर बनती है जो खलनायिका, कैसी है उनके अंदर की नायिका? एक नेगेटिव किरदार निभाने के लिए कितनी मेहनत लगती है और क्या कुछ फीडबैक टीवी स्टार्स को मिलता है, ये सब आज हमें बताएंगी टीवी की खलनायिकाज खुद अपनी जुबानी। telly top up में आज हम लेकर आए हैं खलनायिका स्पेशल, जहां अलग अलग tv shows की नेगेटिव लीड सुनाएंगी अपने किरदार की कहानी, जैसे कि सीरियल शक्ति की प्रीतो, सीरियल उड़ान की इमली, सीरियल पिया अलबेला की नैना, सीरियल लाडो की मल्हारी और सीरियल इक्यावन की लीला। सबसे पहले मिलवाते हैं आपको खलनायिका नंबर वन प्रीतो से, यानी कि टीवी स्टार काम्या पंजाबी, जिन्होंने ऑन स्क्रीन कई ग्रे शेड कैरेक्टर्स निभाए हैं। अब बारी है इमली देवी यानी कि टीवी स्टार विधि पांड्या की, जो पहले तो शो में एक प्यारी सी बेटी और बहू के रूप में नजर आई, लेकिन अब बन गई है खलनायिका।
अच्छा लगता है because see personally Vidhi would not appreciate such personality जो लड़कियों को बेचती है और शादी करवाती है, but to play such खलनायकी is a very different thing, out of space है बहुत। जब उड़ान शुरू किया था तब हल्का हल्का नहीं, ऑलमोस्ट ग्रे शेड के साथ शुरू किया था, तब ये नहीं सोचा था कि इमली कभी इस लेवल पे भी पहुंच सकती है, इस लेवल ऑफ नेगेटिविटी उसके अंदर हो सकती है।
इमली और प्रीतो की तरह सीरियल पिया अलबेला की नैना यानी टीवी स्टार गुलकी जोशी, लाडो की मल्हारी यानी अनन्या खरे और सीरियल इक्यावन की लीला, इन्हें भी दर्शकों ने खलनायिका के किरदार में खूब पसंद किया है।
Actually this is not my first negative. इसके पहले मैंने स्वाभिमान किया था, वो मेरे लिए पहला नेगेटिव कैरेक्टर था। And difficult as such, it's just difficult सिर्फ ये होता है to get the devil inside you out. बाकी मुझे एक डिफरेंट कैरेक्टर बहुत टाइम से वैसे भी करना ही था, मैं बोर हो गई थी सेम सेम कर करके। So it's very interesting.
ये जो कैरेक्टर है शुरू में जैसा दिखाया था मल्हारी का कैरेक्टर, ये एक टिपिकल जो हाउसवाइफ होती है गांव में जैसे होते हैं वैसी हाउसवाइफ है। रिच है ये लोग क्योंकि इसका हस्बैंड जो पहले फार्मर था वो बहुत रिच हो जाता है, तो वो ऑलमोस्ट ज़मींदार बन जाता है, तो उसके चक्कर में इन लोगों के पास पैसा बहुत आ जाता है, लेकिन इनके सोचने का तरीका वही है जो एक मतलब एक अनपढ़ एक औरत का होता है। और जिस एरिया का ये शो है उस एरिया में जनरली औरतों को बहुत दबा के रखा जाता है, और अनफॉर्चुनेटली होता क्या है कि औरतें ही औरतों को दबाती हैं, और वो उन औरतों को दबा के वो अथॉरिटी लेके खुश होती हैं जो उनको मर्दों से नहीं मिलती। तो उसी तरह की ये भी औरत।
I fell in love the moment I heard the story line of my you know character Leela. तो मुझे लगा कि नहीं, यही करना है मुझे, तो लीला की लीला ही दिखानी है।
वेल, ग्रे शेड किरदार को निभाने के लिए कड़ी मेहनत तो लगती ही है और साथ ही फैंस की नफरत झेलने का रिस्क भी होता है। अब ऐसी सिचुएशन में क्या करती हैं ये खलनायिकाएं, इन्हीं से जानते हैं।
शुरुआत में थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई थी स्वाभिमान के टाइम पे। I used to get hate mails and Instagram पे हेट कमेंट्स एंड छोड़ दो इसको और क्यों कर रही हो परेशान and all that. But I take it in my stride, I take it in fact as a compliment कि अच्छा मतलब पीपल लव हेटिंग मी।
मुझे तो बहुत मेरे सेट पे मेरे गालियाँ पड़ती है क्रिएटिव से, मतलब जैसे ही कट होता है I am back to my Vidhi zone. I I I I am I can do switch on and off with the characters very quickly. मुझे ऐसा कुछ नहीं होता है कि मुझे रोना है तो मैं पूरा दिन उसी डिलेमा में रहूँगी, या मुझे नेगेटिव प्ले करना है तो मैं पूरा दिन वही रहूँगी।
कुछ लोग होते हैं जो ऐसे कैरेक्टर्स को पसंद नहीं करते, मैं खुद भी ऐसे कैरेक्टर्स को पसंद नहीं करती, लेकिन as an actor I find it very challenging, very fulfilling.
मेरे फैंस मेरे साथ हैं, मुझे बहुत प्यार करते हैं। In fact they wait for my next project, my next performance.
दमदार किरदार को ऑन स्क्रीन प्रेजेंट करने के लिए दमदार लुक होना भी बहुत जरूरी है। तो चलिए जानते हैं किस खलनायिका का कैसा है लुक।
मेरे लुक का रेफरेंस जो था वो हल्का लिया गया था रामलीला में से, जो सुप्रिया पाठक मैम का था, तो वहाँ से थोड़ा सा अडेप्ट किया है। लाइक the काजल, थोड़ा oxidise jewellery. This is something, this outfit is not my normal outfit. This this outfit I wear when there is a occasion. तो ये बनारसी लुक है जो मेरे नॉर्मल लुक में नहीं आता, लेकिन जो मेरा इमली देवी का लुक है उसमें पटका आता है, उसमें ऑक्सीडाइज ज्वेलरी होती है which was also in Ramlila. So थोड़ा अडेप्ट किया है वहाँ से।
हाँ, मेरा लुक कंपैरेटिवली बहुत सिंपल uh, रखा गया है क्योंकि uh, मैं बाकी सबके सामने बहुत पॉजिटिव हूँ। पूरी फैमिली को लगता है कि ये बहुत अच्छी लड़की है, बहुत अच्छी बहू है।
ये जो लुक है ये किसी कैरेक्टर के लिए मैंने आज तक देखा नहीं है। This is a very unique look because it has a mixture of this Haryanvi जैसा एक स्कर्ट पहनते हैं वो लोग, घाघरा, और हमने इसके साथ ये जो ये जो इसकी ये दी है ना, this draping, this draping is actually not Haryanvi. तो this draping is a mixture of a little bit of a Eastern European kind of touch.
तो ये था telly top up का खलनायिका स्पेशल, जहां हमने आपको ये बताने की कोशिश की कि पर्दे पर खलनायिका बनी नायिका असल जिंदगी में ऐसी नहीं होती और ऐसे किरदार को निभाने के लिए कितनी मेहनत और हिम्मत दोनों की जरूरत होती है। वीडियो जर्नलिस्ट जब्बीर अहमद और हरेंद्र शर्मा के साथ Shantanu Bhatnagar, Zoom, Mumbai. Coming up on the show, Jeet Gayi Toh Piyaa Morre में देविका को इम्प्रेस करने के चक्कर में खुद मुसीबत में फंसे वरुण।
Serial Jeet Gayi Toh Piyaa Morre में वरुण की चाल पड़ गई है उसी पर भारी। जी हाँ, वरुण खुद फंस गए हैं अपने ही जाल में। दरअसल वरुण ने बनाया था प्लान और किए थे गुंडे हायर जो जाकर देविका को तंग कर सके, और उसी वक्त वरुण आकर उन गुंडों की पिटाई कर देविका को इम्प्रेस कर उसका दिल जीत सके। वेल, वरुण के प्लान के मुताबिक गुंडे भी आए और वरुण ने स्टाइल में कार भी बिगाड़ दी, लेकिन हुआ कुछ ऐसा जिसकी कल्पना वरुण ने भी नहीं की थी। जी हाँ, गुंडे देविका के बजाय वरुण को छेड़ने लगे और वरुण रह गए पूरी तरह से हक्के बक्के। वेल, अब वरुण का बनाया हुआ ये प्लान उन्हें और कितना परेशानी में डालेगा और क्या होगा देविका का रिएक्शन जब देविका को पता चलेगा वरुण की इस चाल के बारे में, ये देखना दिलचस्प होगा। वीडियो जर्नलिस्ट जबीर अहमद के साथ Harikrishna Dubey, zoom, Mumbai.
For all the garma garam Bollywood gossip news and more, download the Zoom app now.